रात भर पानी में भिगोकर खाएं ये चीज़ें, कभी बूढ़े नहीं होंगे। पहला, मेथी दाना। इनमें फाइबर्स भरपूर मात्रा में होते हैं, जो कब्ज को दूर कर आंतों को साफ रखने में मदद करती है। डायबिटीज़ के रोगियों के लिए मेथी दाना फ़ायदेमंद है। साथ ही इसका सेवन महिलाओं में पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द को भी कम करता है। दूसरा, खसखस। ये फोलेट, थियामिन और पैंटोथेनिक एसिड का अच्छा सोर्स होता है। इसमें मौजूद विटामिन बी मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, जिससे वज़न को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। तीसरी चीज़ है अलसी। अलसी या flax seed omega three fatty acid का एकमात्र शाकाहारी सोर्स माना जाता है। अलसी का सेवन बैड कोलेस्ट्रॉल को घटाकर हमारे दिल को भी हेल्दी रखता है। चौथी चीज़ है मुनक्का। इसमें मैग्नीशियम, पोटाशियम और आयरन काफ़ी मात्रा में होते हैं। मुनक्का का नियमित सेवन कैंसर कोशिकाओं में बढ़ोतरी को रोकता है। इससे हमारी स्किन भी हेल्दी और चमकदार रहती है। एनीमिया और किडनी स्टोन के मरीजों के लिए मुनक्का फ़ायदेमंद है। पांचवा है खड़े मूंग। इसमें प्रोटीन, फाइबर और विटामिन बी भरपूर मात्रा में होता है। इनका नियमित सेवन कब्ज दूर करने में बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें पोटाशियम और मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में होने की वजह से डॉक्टर्स हाई बीपी के मरीजों को इसे रेगुलर खाने की सलाह देते हैं। छठी चीज़ है बादाम। इसमें मैग्नीशियम होता है, जो हाई बीपी के रोगियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। कई अध्ययनों में पाया गया है कि नियमित रूप से भीगी हुई बादाम खाने से खराब कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम हो जाता है। सातवीं चीज़ है किशमिश। किशमिश को भिगोकर खाने से हेल्थ को बहुत फ़ायदे होते हैं। भीगी हुई किशमिश में आयरन, पोटाशियम और फाइबर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। रोज़ाना सेवन से बॉडी में खून की मात्रा बढ़ती है और एनीमिया की शिकायत से निजात मिलती है। किशमिश को भिगोकर खाने से इसके अंदर मौजूद तत्व बेहतर हो जाते हैं। इसलिए आप रोज़ाना रात को 20 से 30 किशमिश को भिगोकर रखें और सुबह खाली पेट इनका सेवन करें। आपको बता दें कि जब आप इन्हें भिगो कर रखते हैं तो इसके ऊपर का छिलका हल्का हो जाता है और इन्हें सीधा सेवन करने से किशमिश के अंदर मौजूद विटामिन्स और मिनरल्स सीधा आपके शरीर में पहुँच जाते हैं। इसके अलावा भिगोकर रखने से किशमिश के एंटीऑक्सीडेंट तत्व भी बढ़ जाते हैं।
आठवीं चीज़ है अखरोट। अखरोट शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसको रात को भिगोकर सुबह खाली पेट आसानी से खा सकते हैं। इसको नियमित खाने से मेमोरी शार्प होती है और याददाश्त भी बढ़ती है। इसको खाने से शरीर का मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है और हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं। इसमें प्रचुर मात्रा में आयरन, कैल्शियम, पोटाशियम और फोलेट आदि भरपूर मात्रा में पाया जाता है। नौवीं चीज़ है अंजीर। अंजीर शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। इसको खाने से कब्ज की समस्या दूर होने के साथ शरीर को हेल्दी रखने में मदद मिलेगी। रात को इसको भिगोने से ये सॉफ्ट हो जाती है, जिस कारण खाने में आसानी होती है। अंजीर खाने से इम्यूनिटी मजबूत होने के साथ कमजोरी की समस्या दूर होती है। दसवीं चीज़ है चने। भीगे हुए चने को सेहत के लिए बेहद ही फ़ायदेमंद माना जाता है। इसे प्रोटीन का बेहतरीन स्रोत माना जाता है। रोज़ाना इसके सेवन से शरीर में कभी भी प्रोटीन की कमी नहीं होगी। प्रोटीन के अलावा चना कार्बोहाइड्रेट, फैट, फाइबर और कैल्शियम जैसे पोषक तत्वों से भरपूर होता है। यह शरीर को स्वस्थ और ताकतवर तो बनाता ही है, साथ ही कई तरह की बीमारियों को भी दूर करने में मदद करता है। यह दिमाग को तेज करने में भी मदद करता है और त्वचा और बालों के लिए भी इसे फ़ायदेमंद माना जाता है। यूँ तो चना खाने के कई तरीके हैं। कुछ लोग इसे भून कर खाना पसंद करते हैं तो कुछ उबाल कर, तल कर या सब्जी के रूप में, लेकिन भीगे हुए या अंकुरित चने को ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। विशेषज्ञ कहते हैं कि अगर भीगे हुए चने के साथ गुड़ का भी सेवन किया जाए तो ज़बरदस्त फ़ायदे मिल सकते हैं। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी, ये टिप्स कैसे लगे और कौन सी जानकारी आपको सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन मंगलमय हो।